Hello friends, welcome to SEEKHSHA। तो कैसे हैं आप सब? आई होप सभी लोग पढ़ाई पूरे ज़ोरों शोरों से कर रहे होंगे। अब अपने आप को बिल्कुल भी आपने डिसहार्टन नहीं करना है। जनरली जब हम पढ़ रहे होते हैं और पेपर पास पास आ रहा होता है, हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो लो होना शुरू हो जाता है, मुझसे होगा या नहीं होगा, मुझे तो कुछ भी नहीं आता। तो इसी एक महीने में आपने अपने आप को मेंटेन रखना है, अप-, आपने अपने कॉन्फिडेंस को मेंटेन रखना है, क्योंकि अगर इसे एक महीने में आप रोते हुए निकाल दोगे तो पेपर ख़राब हो जाएगा आपका। ठीक है, तैयारी जैसी भी है इस एक महीने में जोर लगा दो। Social Security के MCQs करेंगे और आज जो हमारा मेन टारगेट रहेगा, एक तो rashtriya kisho yojana को, अ, मेनली उससे रिलेटेड क्वेश्चंस देखेंगे और उस स्कीम को कवर करेंगे, और कुछ क्वेश्चंस जो है, जो है वो शेड्यूल्ड ट्राइब, अ, से related, protection to scheduled tribe से रिलेटेड जो है वो देखेंगे। ऑलराइट, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, which of the following statement is correct about the Rashtriya Kishore Swasthya Karyakram. अच्छा, कई बच्चों को ना डाउट रहता है कि सर आप ये पुरानी स्कीम्स करा रहे हो, अ, नई स्कीम्स कराओ। देखो, नई स्कीम्स तो आपका करंट अफेयर्स का पार्ट ऑटोमेटिकली बन जाती है और नई स्कीम्स भी हम करेंगे Social Security से रिलेटेड जो भी हैं। अगर आपने 2017 का पेपर देखा है तो उसमें जो Social Security स्कीम्स के ऊपर सवाल आए हुए हैं वो पुरानी स्कीम्स के ऊपर भी पूछे गए हैं, और ये पुरानी नहीं, नहीं होती। जैसे 2020 में या 2021 में इनके बारे में कोई बात हो गई, पार्लियामेंट में कुछ बात हो गई, जैसे rashtriya kisho swasthya yojana जो है, अ, वो आज से 4-5 महीने पहले भी न्यूज़ में थी, क्योंकि जो मिनिस्टर थे, मिनिस्टर ने, अ, पार्लियामेंट में इस स्कीम से रिलेटेड योजना दी थी, तो वो पीआईबी ने भी कवर की थी। ठीक है, पीआईबी आपका एक गवर्नमेंट न्यूज़ रिसोर्स प्लेटफॉर्म है, तो अपने आप ये करंट अफेयर बन जाता है। ऑलराइट, तो ये चीज़ आपने ध्यान में रखनी है। तो rashtriya kisho swasthya karyakram से रिलेटेड करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है। पहला स्टेटमेंट कहता है कि ये एडोलेसेंट्स को कवर करता है between the age group of 10 to 19 years. ठीक है, तो एलिजिबिलिटी एक तरह से 10 टू 19 इयर्स हो गई। Scheme was launch by the government in 2009। Launch year, launch year अब बहुत ज़्यादा पूछे जाने लगे हैं पिछले 3-4 सालों में ना यूपीएससी में। The programme also includes adolescents from the LGBTQ group. ठीक है, ये, अ, एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है आपके लिए आंसर करने में इस क्वेश्चन को। Married boys and girls of age group of 10 and 19 are excluded from the scheme. Jin 10 to 19 age group में लड़कों या लड़कियों की शादी हो चुकी है उनको स्कीम से एक्सक्लूड किया जाता है। तो आपको करेक्ट आंसर बताना है ऑप्शन ए 1 2 3 4 1 3 4 1 एंड 3 1 ओनली। स्कीम अगर अच्छे से पढ़ी है तभी इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है, टफ क्वेश्चन है, क्योंकि, अ, डिटेल्ड, अ, जो है आपको नॉलेज यहाँ पर स्कीम की थोड़ी सी चाहिए, नहीं तो नहीं हो पाएगा आंसर। ऑलराइट, तो आंसर यहाँ पर आपका रहेगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए जो है इसका सही जवाब रहेगा। करेक्ट स्टेटमेंट, अ, जो है, अ, इसका, एक सेकेंड रुको, नहीं, इसका ऑप्शन ए आंसर नहीं होगा, ये यहाँ पर गलत लिखा हुआ है। इसका आंसर होगा आपका पहला स्टेटमेंट ठीक है और इसमें आपका जो है थर्ड स्टेटमेंट ठीक, ठीक है, तो इसका आंसर सी होगा। ये यहाँ पर आंसर गलत लिखा हुआ है, इसका आंसर जो है सी होगा। फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट ठीक है, सेकंड और फोर्थ स्टेटमेंट जो है वो गलत है। लॉन्च ईयर आपको गलत दिया हुआ है और मैरिड बॉयज एंड गर्ल्स जो हैं 10 टू 19 एज ग्रुप के, उनको भी इंक्लूड किया जाएगा। तो मैरिज से कोई भी चीज़ यहाँ पर चेंज नहीं होती है, ठीक है। डिटेल में स्कीम को समझ लेते हैं। तो 2014 में स्कीम लॉन्च की गई थी by the ministry of health and family welfare. अपने पास 2009 गिवन था, इसीलिए सेकंड स्टेटमेंट गलत हो गया था। ऑलराइट, उसके बाद पर्पस क्या है? Holistic development of the adolescent population. Adolescent person को डिफाइन कैसे किया जाता है? Within the 10 to 19 years of age, okay. And urban हो या रूरल हो दोनों, बॉय हो या गर्ल हो दोनों, मैरिड हो या अनमैरिड हो दोनों हो, पुअर हो या रिच हो दोनों, स्कूल गोइंग हो या आउट ऑफ स्कूल हो दोनों। तो ये डिफाइन नहीं करता कि भाई स्कूल जाने वाले बच्चों को ही सिर्फ हम ये योजना में इंक्लूड करेंगे या अनमैरिड बच्चों को ही इंक्लूड करेंगे। Everyone, it basically says that everyone in the country who is between the age of 10 to 19 can get the benefits under Rashtriya Kishore Swasthya Karyakram, ठीक है। और ये एलजीबीटी कम्युनिटी जो आपकी lesbian, gay, bisexual, transgender and queer community है, adolescents from that community are also focused under this particular scheme. ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बच्चों को पता नहीं होता, ठीक है। और इस क्वेश्चन में अगर आप देखो, ये फोर्थ पॉइंट जो था ये भी कंफ्यूज करने के लिए एग्जामिनर ने डाला था। अगर स्कीम ना पड़ी हो तो कई बार बच्चे कह देते हैं कि हाँ ये ठीक होगा मैरिज, चाइल्ड मैरिज को रोकने के लिए, क्योंकि वहां पर हम रीजनिंग करना स्टार्ट करते हैं। जब हम एग्जाम में पेपर दे रहे होते हैं ना, ये स्टेटमेंट बेस वाला अगर क्वेश्चन आता है तो हम रीजनिंग स्टार्ट कर देते हैं। अगर हमने नहीं पढ़ा होता, रीजनिंग से क्वेश्चन गलत होते हैं, ठीक है। अगर आपने कोई चीज़ नहीं पढ़ी है ना, एक होती है बिल्कुल जनरल सी चीज़, एक होती है स्कीमों के अंदर रीजनिंग मत लगाने की कोशिश करना, ठीक है। जब मैं पेपर दिया करता था और इस तरह के सिविल सर्विसेज या UPSC या स्टेट सर्विसेज या कोई भी अगर मैं एग्जाम देता था, मेरे काफ़ी क्वेश्चन गलत हो जाते थे रीजनिंग की वजह से। रीजनिंग हम करना वहाँ पर शुरू कर देते हैं फालतू की, ठीक है। इसके लिए जनरली रीजनिंग क्या निकालेंगे, चाइल्ड मैरिज को रोकने के लिए जो है मैरिड बॉयज और गर्ल्स को स्कीम से बाहर रखा जाता होगा। और कहीं ना कहीं वो रीजनिंग आपकी क्या पता ठीक भी हो, पर स्कीम के हिसाब से अगर चीज़ें गलत हो जाती हैं आपकी, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ। चलिए उसके बाद to guide the implementation of this programme, MOHFW, that is your ministry of health and family welfare ने यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड के साथ कोलैबोरेशन में नेशनल एडोलेसेंट हेल्थ स्ट्रेटजी जो है वो डेवलप किया था। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है कि कौन सी एजेंसी के साथ कोलैबोरेट किया है, तो याद करना है आपने United Nations population fund. Six thematic areas हैं इस पर्टिकुलर स्कीम के। What are they? First of all is nutrition, then is your sexual and reproductive health, third is your substance misuse, fourth one is your non-communicable disease, fifth one is your mental health and the sixth is injuries, injuries and violence. तो ये छह एरियाज हैं जिन, जिसको ये स्कीम टारगेट करती है, पता होने चाहिए ये एरियाज भी। ओके, एंड ये जो स्कीम है बेसिकली ये एक शिफ्ट लेकर के चलती है। It is not just a clinic based service, ठीक है, ये basically it tries to reach to the adolescent. ये ये बात नहीं करता कि adolescent should come to the government और adolescent should come to take the benefit. The scheme tries to reach the adolescent in their environment, like school visits, families, community visits, ठीक है। तो यहाँ पर इस योजना के थ्रू जो है सरकार एडोलेसेंट एज ग्रुप के पास जा रही है, ना कि रिवर्स हो रहा है। ऑलराइट, अब अगर आप देखें प्राइम एलिमेंट्स क्या हैं इस स्कीम में, adolescent friendly health clinics establish किए जाएंगे पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूशंस में, weekly iron folic acid supplementation programme जो है एडोलेसेंट बॉयज और गर्ल्स के लिए, peer educate pro peer educator programme, और इन एजुकेटर्स को साथिया कहा जाता है, ठीक है। तो ये पीयर एजुकेटर प्रोग्राम जो है अराउंड 200 डिस्ट्रिक्ट्स में शुरू किया गया है, बेसिकली हाई प्रायोरिटी डिस्ट्रिक्ट्स में, ठीक है। तो ये जो एजुकेटर्स होते हैं they you know get in touch with the adolescents, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। ये जो एजुकेटर्स होते हैं जिनको साथियाज कहा जाता है, इनको एक साथिया रिसोर्स किट भी दी जाती है, ठीक है। Now this resource kit basically help the educators, okay, ताकि उनको वो हेल्प कर सके टू डिस्कस सेंसिटिव इश्यूज और वो टीनेजर्स की क्वेरीज को आंसर कर सके, वो इन्फॉर्म्ड रह सके। और मेंस्ट्रुअल हाइजीन स्कीम जो है वो भी इस uh, आपकी rashtriya kisho yojana का पार्ट है। ऑलराइट, इसके अंडर जो है फंड्स प्रोवाइड किए जाते हैं स्टेट गवर्नमेंट्स को और यूटीज को, so that they can procure sanitary napkins for the adolescent girls which are age between 10 to 19 years. तो ये कंपोनेंट्स भी आपको याद होने चाहिए, पूछा जा सकता है कि which of the following is one of the programme under the Rashtriya Kishore Yojana. Okay, तो iron folic health clinic, Sathiya that is peer educator programme and menstrual hygiene scheme, ये आपको याद रखना है, ठीक है जी। चलिए ओके, तो यहाँ पर ये स्कीम खत्म हो गई। I hope आपको सारा समझ आ गया होगा। rashtriya kisho yojana में इससे बाहर से क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। चलिए next second question, which among the following state is not covered under the sixth schedule of the constitution. छह सिक्स्थ शेड्यूल के अंदर आपकी चार नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स कवर होती हैं, ठीक है। यहाँ पर चार ऑप्शन गिवन है, यानी कि इनमें से एक स्टेट ऐसी है जो नहीं कवर होती है, बाकी तीन होती हैं। कौन सी है? मणिपुर, मिजोरम, मेघालय या फिर त्रिपुरा। ये हमेशा क्वेश्चन कंफ्यूजिंग रहता है, ठीक है।
और कंफ्यूजिंग किसमें रहता है मैं आपको बता भी देता हूँ, आंसर देख लेते हैं। चलो पहले इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन ए। कंफ्यूजिंग सबसे ज्यादा रहता है ये मणिपुर और मिजोरम में, ठीक है। मणिपुर और मिजोरम के बच्चों को कैपिटल नहीं याद होती, वो कैपिटल में कंफ्यूज हो जाते हैं। मणिपुर और मिजोरम आपके साथ भी होता होगा ऐसा, बहुत से बच्चे मैंने देखे हैं मणिपुर और मिजोरम बहुत ज्यादा कंफ्यूज करते हैं, और इसीलिए एग्जामिनर आपको मणिपुर और मिजोरम में ही कंफ्यूज करेगा, ठीक है। तो चार स्टेट्स जो कवर होती हैं, the six schedule under article 244(2 of the constitution relates to those areas in the state of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. ये याद रखनी है आपने चार स्टेट्स, ठीक है। ये आपका सोशल सिक्योरिटी का पार्ट भी बन गया। अगर हम इस क्वेश्चन को देखें तो ये एक तरह से आपका सोशल सिक्योरिटी का पार्ट भी बन जाता है और पॉलिटी का पार्ट भी बन जाता है, ठीक है। दोनों में आप इसको इंक्लूड कर सकते हो, आप कह सकते हो कि पॉलिटी का क्वेश्चन भी है, समझ रहे हो। तो सिक्स शेड्यूल जो है आर्टिकल 244(2 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कौन सी चार states? Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram, okay. और बेसिकली ये उन एरियाज से रिलेट करता है which are declared as the tribal areas in these states. Alright, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Which among the following is criteria for declaring any area as scheduled area under the fifth schedule? अब आप सब जानते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में शेड्यूल्स हैं, 12 शेड्यूल हैं टोटल। 12 शेड्यूल में जो फिफ्थ शेड्यूल है और जो सिक्स्थ शेड्यूल है, they both are focused on tribal areas, ठीक है, they both are focused on tribal areas. बस डिफरेंस क्या है? डिफरेंस है कि जो सिक्स्थ शेड्यूल है it is focused on the tribal areas of four states, जो भी हमने पीछे देखी, असम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम, ठीक है, ये चार स्टेट्स हैं। लेकिन जो फिफ्थ शेड्यूल है ये ट्राइबल एरियाज कवर करेगा apart from the four states of sixth schedule, apart from four states in six schedule. ये बेसिक डिफरेंस है दोनों के बीच में, ओके। सिक्स शेड्यूल सिर्फ चार स्टेट्स के ट्राइबल एरियाज और फिफ्थ शेड्यूल बाकी की स्टेट्स, ओके। तो अगर फिफ्थ शेड्यूल के अंडर किसी भी एरिया को, किसी भी स्टेट में किसी भी एरिया को अगर आपको शेड्यूल एरिया डिक्लेयर करना है तो उसके लिए क्या क्राइटेरिया जो है वो फॉलो किया जाता है। ऑप्शन ए कहता है preponderance of the tribal population, यानी कि ट्राइबल पॉपुलेशन होनी चाहिए अच्छी खासी, कितना बड़ा एरिया है वो, और क्या जो पॉपुलेशन है वहां पर वो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, या फिर ऑल ऑफ द अबव। आपको बताना है कि क्या क्राइटेरिया फॉलो किया जाता है किसी भी एरिया को शेड्यूल्ड एरिया डिक्लेयर करने में अंडर द फिफ्थ शेड्यूल, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस जो भी हम देखेंगे ना, ये सारे के सारे आपके आप इसको पॉलिटी के अंडर, पॉलिटी के हेड के अंडर भी कर सकते हो, ओके। चलिए, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा option D, all of the above, ठीक है। चार ग्राउंड्स होते हैं, चार क्राइटेरिया होते हैं जिनके ऊपर आपका शेड्यूल एरिया डिक्लेयर किया जाता है अंडर द फिफ्थ शेड्यूल।
They are first of all the preponderance of tribal population, tribal population होनी चाहिए वहां पर। Reasonable size of the area होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल छोटा सा एरिया है तो उसको आप ट्राइबल एरिया नहीं डिक्लेयर करोगे। वायबल एडमिनिस्ट्रेटिव एंटिटी जैसे डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक या तालुक, इस तरह से एरिया होना चाहिए जिसके लिए आपको सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन या शेड्यूल एरिया डिक्लेयर करने की जरूरत है। अगर एक कोई छोटा सा मोहल्ला है जहाँ पर ट्राइबल पॉपुलेशन रह रही है तो आप उसको ट्राइबल एरिया कैसे डिक्लेयर करोगे? पॉसिबल ही नहीं है, एडमिनिस्ट्रेटिवली पॉसिबल ही नहीं है। और इकोनॉमिकली बैकवर्डनेस भी होनी चाहिए उस एरिया की as compare to the neighbouring areas, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये एरिया है, यहाँ पर फॉर एग्जांपल इस एरिया में ट्राइबल पॉपुलेशन है और ये जो ट्राइबल पॉपुलेशन है as compare to these areas is economically backward, then आप इसको शेड्यूल एरिया डिक्लेयर करोगे। अगर ये बेसिस सेटिस्फाई हो रहे हैं तभी आप इसको शेड्यूल एरिया डिक्लेयर करोगे, ठीक है। तो याद रखना, वैसे ज्यादा मुश्किल नहीं है। Population, size, viable administrative entity, economic backwardness, ठीक है। पूरी पूरी स्टेटमेंट क्यों याद करनी है, वो तो समझाने के लिए लिखनी पड़ती है, ठीक है। चलिए next, the specification of scheduled area in relation to a state is done by the notified order of the specification, यानी कि एरिया हो गया, ठीक है, साइज हो गया, तो ये सारी जो स्पेसिफिकेशंस हैं ये इसके लिए जो ऑर्डर है वो कौन निकालता है? स्टेट का गवर्नर, जिस स्टेट में ट्राइबल एरिया को नोटिफाई किया जा रहा है, शेड्यूल्ड एरिया को नोटिफाई किया जा रहा है, उस स्टेट का chief minister, president of India या फिर डीलिमिटेशन कमीशन, कौन स्पेसिफिकेशंस निकालता है शेड्यूल्ड एरिया की, ठीक है। Once again polity, social security दोनों का पार्ट। देखो पॉलिटी जो है वो हर जगह पे आती है, पॉलिटी के प्रोविजंस आप social security में भी पढ़ सकते हो, ठीक है, क्योंकि जो आपकी सोशल, सोशली जो वीकर सेक्शंस हैं उनकी जब हम बात करते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस वगैरह पढ़ना इंपॉर्टेंट हो जाता है। इकोनॉमी में भी पढ़ सकते हो, जब हम मनी बिल पढ़ते हैं या फिर फाइनेंस बिल्स के बारे में पढ़ते हैं तो वो सारी चीज़ें आप इकोनॉमी से भी रिलेट कर सकते हो, फाइनेंस कमीशन के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। तो क्योंकि constitution is all present, constitution एक देश की वर्किंग के लिए ही तो बनता है ना, तो वो अलग अलग एरियाज को टच तो करेगा ही। Okay, so the specification of scheduled area, तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा आपका option C, president. President specifications करता है, ठीक है। तो the specification of scheduled area in relation to a state is done by the notified order of the president after the consultation with the state government. पहले स्टेट गवर्नमेंट के साथ कंसल्टेशन करेगा प्रेसिडेंट, हालांकि ये कंसल्टेशन इंपॉर्टेंस नहीं रखती, वो एक बार बस फॉर्मेलिटी के लिए पूछ लेते हैं, ठीक है। तो अगर किसी भी एरिया को शेड्यूल्ड एरिया डिक्लेयर करना है तो प्रेसिडेंट करेगा। उसके बाद अगर कोई शेड्यूल्ड एरिया ऑलरेडी है और उस शेड्यूल्ड एरिया का एरिया ऑल्टर करना है, यानी कि एरिया को इंक्रीज करना है या एरिया को डिक्रीज करना है या फिर कोई न्यू एरिया जो है इनकॉर्पोरेट करना है, तो इससे रिलेटेड भी सारे ऑर्डर जो है वो कौन निकालेगा? प्रेसिडेंट निकालेगा, ठीक है। तो शेड्यूल्ड एरिया की स्पेसिफिकेशन से रिलेटेड या चेंजेस से रिलेटेड सारा काम कौन करेगा? प्रेसिडेंट करेगा, याद रखना।
चलिए fifth and last question, Which amendment act bifurcated the National Commission for Scheduled Caste and Scheduled Tribe into two different commission? देखो पहले सेम कमीशन होता था, National Commission for Scheduled Caste and Scheduled Tribe single commission होता था। फिर एक अमेंडमेंट एक्ट लेकर के आया गया और उस अमेंडमेंट एक्ट के through National Commission for Scheduled Caste एक अलग कमीशन हो गया और National Commission for Scheduled Tribe एक अलग कमीशन हो गया, ठीक है। तो वो कौन सा आपका जो है अमेंडमेंट एक्ट था, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट था, सिक्सटी फिफ्थ, एट्टी सिक्स्थ, एट्टी नाइन्थ या फिर नाइन्टी फर्स्ट, ठीक है। फैक्चुअल क्वेश्चन है, अगर अमेंडमेंट्स पढ़ी हैं, अमेंडमेंट्स के ऊपर पिछले कुछ सालों में यूपीएससी के बहुत वेरियस एग्जाम्स में बहुत सारे सवाल जो हैं वो पूछे गए हैं, ठीक है। आंसर यहाँ पर होगा आपका option C, eighty ninth amendment act से बाइफर्केट किया गया था National Commission for Scheduled Caste and Scheduled Tribe को into two different commissions, that is National Commission for Scheduled Caste one, second National Commission for Scheduled Tribes. Okay, याद रखना है। अभी scheduled tribes and scheduled caste से रिलेटेड और ट्राइबल कम्युनिटीज से रिलेटेड, फॉरेस्ट कम्युनिटीज से रिलेटेड और बहुत सारे क्वेश्चंस देखेंगे आने वाली एक दो वीडियोस में, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर इस सेशन को एंड करेंगे फ्रेंड्स, एंड प्लीज़ चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एंड uh, अपने व्यूज़ कमेंट में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आपको कुछ इम्प्रूवमेंट सजेस्ट करनी है या कोई चीज़ आपको पसंद नहीं आई तो वो भी आप लिख सकते हैं। डिसेंट वे में कमेंट्स आप जितना मर्जी क्रिटिसाइज़ कीजिए, बस गालियाँ वालियाँ अवॉइड कीजिएगा, ठीक है। डिसेंट वे में I am open to criticism, जितना मर्जी आप जो भी बोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बाकी की प्लेलिस्ट आपकी स्क्रीन पे हैं वो भी जरूर देखिए, हेल्प करेंगे आपको epfo में। चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.